Welcome to my channel Raksha ki Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ एकदम नए तरीके से बनने वाली आटा बिस्किट की रेसिपी। बहुत ही हेल्दी बिस्किट है ये। आप बच्चों को बाज़ार की जगह घर की स्पेशल बनी हुई बिस्किट खिलाइए और फैमिली वालों को भी बिल्कुल भी नुकसान नहीं करती हैं और देखने में बहुत ही खूबसूरत हैं। आप जिसे भी सर्व करेंगी, बिलीव मी गाइस, वो ज़रूर पूछेगा कि इसको आपने कैसे बनाया। आप देख सकते हैं कितना प्यारा इनका लुक है और बनाने में बेहद आसान है। फटाफट से 10 से 15 मिनट में आप इनको बना करके तैयार कर सकती हैं। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं आज की स्पेशल बिस्किट की रेसिपी।
हाय एवरीवन, मैं हूं रक्षा और आप देख रहे हैं Raksha ki Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं बहुत ही स्पेशल सी रेसिपी। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
गेहूँ आटा बिस्किट बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर एक बोल में हम डालेंगे वन फोर्थ कप यानी कि एक चौथाई कप शुद्ध देसी घी। आप घी की जगह यहाँ पर बटर का या रिफाइंड oil का यूज़ भी कर सकती हैं। और इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी। तो चीनी आपको पिसी हुई नहीं लेनी है, खड़ी चीनी लेनी है। क्यों लेनी है मैं आगे आपको बताऊंगी। और इसमें हम डालेंगे एक कप ही गुनगुना पानी। अब हम इसको करेंगे मिक्स। तो आपको जब तक मिक्स करना है जब तक चीनी मेल्ट हो जाए, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी आपको चीनी को बचे रहने देना है, ठीक है। पूरी तरह से ये मेल्ट नहीं होनी चाहिए, बस इतना ही आपको मिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं कि चीनी हल्की हल्की सी नीचे थोड़ी थोड़ी दिख रही है, बकाया ये परफेक्ट मीठा हो चुका है। आप चाहे तो टेस्ट कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच पुस्ता दाना, जिसे आप poppy seeds भी बोलते हैं, और एक चम्मच ही हम डालेंगे melon seeds. ये बहुत ही ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं, तरबूज के बीज होते हैं ये। अगर आपके पास पोस्ता दाना या melon seeds नहीं है तो सबसे बढ़िया है आप इनकी जगह कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे काजू, बादाम, ये सब। और कुछ भी नहीं है तो मत डालिए। अब हम यहाँ पर लेंगे दो कप गेहूं का आटा। तो मैं गेहूं के आटा से बनाने वाली हूँ, आप चाहे तो यही स्टेप मैदा से भी कर सकते हैं, बट आटा जो है काफ़ी हेल्दी होता है, नुकसान नहीं करता है। तो चलिए फटाफट से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। और आपको थोड़ा थोड़ा सा आटा डालना है और इसको मिक्स करते जाना है। और अब हम इसको हाथों की हेल्प से अच्छे से गूँथेंगे। तो आपको इसको सॉफ्ट गूँथना है और बहुत ही हल्के हाथों से इसको गूँथना है, ज़्यादा तेज़ी से आप बहुत प्रेशर देते हुए नहीं गूँथना है। इससे जो बिस्किट है काफ़ी अंदर से सॉफ्ट रहती है। अब अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक दो मुट्ठी आप इसमें आटा और डाल लीजिए ताकि ये परफेक्ट तरीके से गुथ जाए। तो आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल हल्के हाथों से इसका सॉफ्ट डो बना करके तैयार कर लिया है। अब हम एक हल्का सा गीला कपड़ा लेंगे और इसके ऊपर अच्छे से ढक देंगे ताकि इसके ऊपर कोई सूखी पपड़ी ना पड़े, बस इसलिए हमने इसको गीले कपड़े से ढक दिया है। और इसको ढक करके कम से कम हम पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। इससे आटा बढ़िया फूल जाता है और हमारी बिस्किट काफ़ी अच्छी बनती है।
तो करीब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आटा जो है बहुत अच्छे से फूल गया है। तो चलिए इसको निकाल करके हम अच्छे से मसल करके एक बार चिकना कर लेते हैं। अब हम इस आटा को दो बराबर हिस्सों में बांटेंगे और जो हमने एक हिस्सा बचाया है उसको भी हम गीले कपड़े से ढक देंगे और अब हम इसकी बढ़िया से एक लोई बना करके तैयार कर लेंगे। हमने लोई बना ली है। अब हम लेंगे बेलन और बेलन में हल्की सी हम घी की से ग्रीसिंग कर लेंगे ताकि बेलते समय ये जो है चिपके ना, और इसको हम मोटा सा बेल लेते हैं। तो लीजिए हमने इसको बेल लिया है और अब आपको एक स्टेप और करना है ताकि थोड़ा सा आपकी बिस्किट है काफ़ी सॉफ्ट बने। आप इसको इस तरह से मोड़ लीजिए, कैसे भी मोड़ सकते हैं। एक बार मोड़ने का बस ये मतलब है कि बिस्किट अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बनती है, उनमें हल्की सी लेयर्स पड़ जाती हैं। तो बस हमने इसको अच्छे से मोड़ लिया है और फिर से हम इसको लोई का शेप दे देते हैं। आप चाहे तो इसको जैसा शेप है वैसे में ही बेल सकते हैं, शेप से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट फिर भी मैं दे देती हूँ। तो चलिए फिर से हम इसको बेल लेंगे। तो इसकी जो थिकनेस है थोड़ा सा आपको मोटा रखना है, लगभग आपको इतना रखना है कि तीन रोटी के बराबर आपको इसको मोटा रखना है। तो चलिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने काफ़ी मोटा रखा है और इसमें हमने बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा कुछ भी यूज़ नहीं किया, फिर भी हमारी बिस्किट बहुत ही परफेक्ट बनेगी। अब इस तरह से मेरे पास है कटर, आपके पास कटर नहीं है तो इस तरह से जो ढक्कन है या कोई डिब्बी हो छोटी सी, उससे हम इसको बिस्किट को काट लेंगे। तो हम इस तरह से आप देख सकते हैं, थोड़ा सा हम रखेंगे इसको, थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये बहुत ही आसानी से नीचे तक कट जाए। जैसे हम गोलगप्पे काटते हैं बस उसी तरह से हम इसको कट कर लेते हैं। तो लीजिए हमने बिस्किट को इस तरह से कट कर लिया है और अब हम इनके किनारे के हिस्से को अलग कर लेंगे और इस हिस्से को अगली बार बिस्किट बनाने में यूज़ में लाएंगे। तो चलिए इसको हम अलग रख देते हैं और अब मैं आपको बताती हूँ इसमें बिस्किट की डिज़ाइन बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें ज़रूरत होगी इस तरह की कटर की। अगर आपके पास कटर नहीं है तो मैं वो सॉल्यूशन भी आपको बताऊंगी। तो इस तरह से जो फ्रेंच फ्राइज कटर होता है ना, उसमें हम इस बिस्किट को रखेंगे, हल्का सा हम करेंगे प्रेस ताकि ये जो डिज़ाइन है बहुत अच्छे से हमारी बिस्किट में उभर जाए। और ये लीजिए हमने इसको निकाल लिया है, कितनी प्यारी डिज़ाइन आई है। इसको हम किनारे से थोड़ा सा एक सा कर देते हैं। आप चाहे तो पहले बिस्किट में साइड में एक सा कर लें किनारे पर, बाद में इस डिज़ाइन को बना लें। अब जिनके पास ये कटर नहीं है वो क्या कर सकते हैं, उनको लेना है एक चाकू, इस तरह से हाथों में रख लीजिए, वरना थोड़ा सा केयरफुली रखिएगा। और बस इस तरह से हम नाइफ़ की हेल्प से इसमें डिज़ाइन बना देंगे। तो ये देखिए कुछ हमने इस तरह से किया, फिर इसके हम अपोजिट साइड में भी इस तरह से लाइंस बनाएंगे। तो ये लीजिए हमारी बिस्किट में बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए कितनी प्यारी डिज़ाइन लग रही है, लगभग उसी तरह है लेकिन थोड़ा सा उससे चेंज है। इसके बाद भी मैं आपको अभी दो तीन डिज़ाइनें और बना करके बताऊंगी। तो चलिए इसी तरह से हम सारी अपनी बिस्किट्स जो है बना करके तैयार कर लेते हैं। तो आपको हल्का सा दबाना है ताकि अच्छी अंदर तक उभर करके आए डिज़ाइन। तो ये लीजिए इसी तरह से हम सभी बिस्किट बना करके तैयार कर लेते हैं।
तो लीजिए, हमने सभी बिस्किट बना करके इस तरह से तैयार कर ली है। मैंने इसको गीले कपड़े से ढक दिया था ताकि बिल्कुल भी पपड़ी ना पड़े और बिस्किट बन करके तैयार है। और कुछ बिस्किट मैंने अलग से बना करके रखी हुई हैं ताकि मैं उनमें आपको कुछ डिज़ाइन और कुछ आइडियाज़ दे पाऊँ। लगभग इसी से मिलती जुलती होंगी। तो चलिए देख लेते हैं। तो डिज़ाइन आप कई तरह से दे सकते हैं, लेकिन कुछ आइडिया मैं देती हूँ। जैसे एक फोक लीजिए, कांटा लीजिए और उससे इस तरह से आप डिज़ाइन दे सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से लंबी लंबी सी धारियाँ आएंगी जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लगती हैं और इसको हम थोड़ा सा शेप दे देते हैं अंडाकार में। ये देखिए, कुछ इस तरह से आप इसको शेप दे सकते हैं। तो एक डिज़ाइन हमारी ये हो गई। आप चाहे तो इस तरह से भी बिस्किट बना सकते हैं। और भी मैं आपको डिज़ाइन बता देती हूँ। नाइफ़ की हेल्प से इस तरह से आप लंबाई में लाइंस कर लीजिए तो ये भी बहुत सुंदर लगती है देखने में। ये देखिए, अब एक लेंगे हम ढक्कन या कोई cookies कटर ले लीजिए, उससे इस तरह से डिज़ाइन बना दीजिए। एक हमारी ये भी सिंपल सी डिज़ाइन हो गई। अब एक जो सिंपल सी डिज़ाइन है, इसमें बस नाइफ़ की हेल्प से इसको इस तरह से दबा दीजिए तो ये भी बहुत प्यारी सी डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाती है। आप कद्दूकस में दबा करके भी कर सकते हैं। तो कई तरह की डिज़ाइन बनती है, जैसी आपको पसंद हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने रखा है पैन। पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जैसे ही मीडियम गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है, तब हम अपनी सारी बिस्किट्स को तेल में डाल देंगे इनको सेकने के लिए। आप चाहे तो इन बिस्किट्स को माइक्रोवेव में बेक कर सकते हैं या कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं, बट कुछ लोगों की प्रॉब्लम आ रही थी कि ये उनसे बेक नहीं हो पा रही है अच्छे से, तो ये सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है उनको बनाने का बिस्किट का। तो इससे बहुत टेस्टी लगती हैं बिस्किट। अब हम इनको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर कम से कम तीन से चार मिनट तक सिकने देंगे और उसके बाद हम एक फोक की हेल्प से या स्पून की हेल्प से पलट लेंगे। तो अभी आपको इनको थोड़ा सा केयरफुली पलटना है। जब ये अच्छे से दोनों तरफ सुनहरी हो जाएंगी तब आप इनको नॉर्मली स्पैचुला से निकाल सकते हैं। तो लीजिए, हमने इनको पलट लिया है और दूसरी साइड भी अब हम इनको तीन चार मिनट तक सिकने देते हैं। तो टोटल इनको सिकने में दस मिनट का समय लग जाएगा। तो चलिए फटाफट से एक बार हम इनको और पलट लेंगे और दोनों तरफ बढ़िया हम सुनहरा होने तक सेक लेंगे। तो इनको याद रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम में ही सेकना है ताकि ये अंदर तक सिक जाए, क्योंकि काफ़ी इनकी मोटाई ज़्यादा है, कच्ची नहीं रहनी चाहिए। और ये बहुत ही बाहर से क्रिस्पी लगती है, अंदर से बेहद सॉफ्ट लगती है। तो ये लीजिए, बहुत प्यारा सा इनका कलर आ गया है। तो चलिए फटाफट से इनको हम दोनों साइड अच्छा सेक लेते हैं। तो लीजिए, जो फाइनली हमारी बिस्किट है बहुत अच्छे से दोनों तरफ गोल्डन ब्राउन सिक चुकी हैं और देखने में बहुत ही सुंदर लग रही हैं। आप देख सकते हैं इनका कितना प्यारा लुक लग रहा है। और ख़ास बात ये है, सबसे बढ़िया बात जो मुझे लगती है कि ये गेहूं के आटा की है जो नुकसान नहीं करती। अगर आपके बच्चे रोज़ाना भी खाएंगे तो ये नुकसान नहीं करेंगी। आप इनको गेस्ट को भी सर्व कर सकते हैं और एक महीने तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो महीने भर तक चलती हैं, ख़राब नहीं होती हैं। तो चलिए इसी तरह से जो हमने दूसरी डिज़ाइन की बिस्किट बना करके रखी हुई थी, इनको भी हम सेक लेते हैं।
तो इस बात का आपको बहुत ध्यान देना है कि बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही बिस्किट को सेकना है। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन अच्छी सिकती हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारी बिस्किट। अब बात करते हैं, मैंने क्यों बोला था कि चीनी आपको पूरी तरह से मेल्ट नहीं करनी है। आप बिस्किट को ध्यान से देखिए, इसमें हल्के हल्के से चीनी के क्रिस्टल दिख रहे हैं। देखिए हल्के हल्के से ऊपर को दिख रहे हैं, आ गए हैं ना, अपने आप ही आ जाते हैं। बस थोड़ी सी आप चीनी को छोड़ दीजिए, पूरी तरह से मेल्ट मत कीजिए, जो कि लुक बहुत अच्छा आता है। आपने कभी कभी मार्केट की बिस्किट देखी हो, उसमें इस तरह से हल्की हल्की सी चीनी लगी रहती है, वो इसी वजह से होती है, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको इसीलिए बोली थी कि लुक बहुत अच्छा है, बिल्कुल बाजार जैसा लुक आए। तो ये लीजिए, हमारी जो दूसरी डिज़ाइन की थी बिस्किट, वो भी बहुत अच्छे से सिक चुकी हैं। तो इस तरह से आप भी बढ़िया हेल्दी हेल्दी बिस्किट बनाइए और इन्जॉय करिए। तो चलिए मैं आपको एक दो बिस्किट तोड़ करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया ये बिस्किट अंदर से भी है, बहुत ही बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है। रियली गाइस बहुत टेस्टी है, मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आती है। जब भी मैं बनाती हूँ वो बहुत खाते हैं इसको। तो भाई इस रक्षाबंधन पर ये बिस्किट ज़रूर बनाइएगा और अपने भाई को नाश्ते में रखिएगा, देखिएगा उनको बहुत अच्छी लगेंगी। तो गाइज़ उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की ये मेरी बिस्किट की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।